हर्याना का विधानसभा चुनाव जो है वो सरपर है कुछी महीने में विधानसभा का चुनाव होगा लेकिन भारतिर जन्ता पार्टी अभी से पोल मोड में है उन्होंने फुली अपने आपको गेर्ड आप करने के लिए आज एक पंचकुला में बड़ी स्टेट एक्स्टें चेंज अफ गार्ड भी किया था मनौरल अलक्टर को हटा के नाइप सानी को लेकि आए थे लेकिन इस बार जो विधानसभा चुनाव हो उसको बहुत ही सीरियस ले रही है भारते जन्ता पार्टी अगर आपको इसको डीप अनालिसिस करें तो क्योंकि लोकसभा में पिछली यही कारण है लगबग ऑक्टोबर में इलेक्शन है और उससे पहले ही कुछ महीने पहले ही बीजेपी गेर अप कर रही है आज एक बड़ी मीटिंग बंचकुला में की और साइन्स यही थे कि हम इस इलेक्शन को बहुत सीरियस ले रहे हैं धरमेंदर कल्यान ने भी बाहरा है लेकिन एक चीज तो तैय है कि स्ट्राइजी जो है वो बनाने में अभी से बीजेपी जुट गई है इसके इलावा चेंज अफ गार्ड हुआ मनौरला लखटर के चेहरे को हटा कर नाइब सानी को लगाया गया उसके बाद लोकसबा में जो है पांच सीटें जो है वो समय पहले दोनों का अलाइंस टूड गया है उस गैप को कैसे कवर करेंगे क्योंकि दस सीट बीजेपी जेजेपी की थी वो तब मिला कर साथ सरकार बनी थी उस गैप को कैसे कवर करेंगे उस वोट बैंक को कैसे कवर करेंगे आगे जाके अलाइंस का चांस बनता है नहीं ब अगर हर्याना की पॉलिटिक्स तो देखा जाए तो यह बहुत इंट्रस्टिंग है नाइपसानी के लिए भी स्टेक्स बहुत आए हैं क्योंकि वो मुख्यमंतरी बने हैं एलेक्शन जीते हैं अब और अब वो डिफिनिल्टी चाहेंगे कि उनके चेहरे पर चुनाव हो यह लिए कि पार्टी ने किसी तरह के संकेत नहीं दिया लेकिन उचाते होंगे कि जो भी तीन-चार महीने की परफॉर्मेंस है वो उसका फाइदा जो है बीजेपी को हो सो आज की मीटिंग बहुत एहम थी क्लियरली बोला गया है सबी को कि आप इलेक्शन के लिए काम करें विनिंग के लिए काम करें लोगों के बीच में जाएं विनिबिल्टी फैक्टर देखें और उस हिसाफ़ से सीट्स भी मिलेंगी और उस हिसाफ़ से अगर बीजेपी अ हुआ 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 है